प्रदेश में भ्रष्टाचार के खिलाफ यूं तो अलग-अलग तरह के कदम उठाए जा रहे हैं लेकिन नीमच जिले की जावद विधानसभा के ग्राम काक्रिया तलाई से मुकेश प्रजापत नामक एक व्यक्ति पिछले 7 साल से कलेक्टर कार्या लएके चक्कर काट रहा है जन सुनवाई में हर बार आवेदन देने के बाद उसे अधिकारियों द्वारा कारुवाई की बजाएस सिर्फ आशवासन दिया जाता है आश्वासन की आस में जब वह अगली जन सुनवाई में फिर पहुँचता है तो फिर मिलता है उसे एक नया आश्वासन आखिर पीडित व्यक्ति जिसने भ्रष्टाचार को अपने गाव से जड़ से खत्म करने के लिए मुहिम चलाई उसके अंतरगत जब पानी सिर से उपर गुजर गया और उसकी शिकायतों को अधिकारी हलके में लेते हुए कभी कोई उचित कारवाई नहीं कर पाए और लगातार चक्कर काट कर परेशान होते हुए मुकेश प्रजापती ने जन सुनवाई में एक अनोखे अंदाज में बिना शर्ट पहने एक हजार पुराने शिकायती आवेदनों की माला को पहन कर लोटन करते हुए कलेक्टर कार्याले परिसर में दाखिल हुआ जिसे देखकर हर कोई दंग रह गया उसके पश्चात कलेक्टर कार्याले के बाहर बैठकर मुकेश प्रजापती ने मध्य प्रदेश के मुखिया मोहन सरकार से न्याय की भीख मांगी यहां तक कि उन्होंने अपनी चपल खोल कर सिर पर रखते हुए मीडिया के सामने कहा कि मोहन यादव जी अब तो मुझे न्याय दे दो साल साल हो चुके हैं अब मैं खुद की चपल अपने सिर पर रखकर न्याय की भीख मांगता हूँ इस हालत को देखते हुए एक विचार अनिये प्रश्न जरूर मन में आता है कि क्या न्याय के लिए आम आदमी को इस तरह परेशान होना पड़ेगा आँ मैं तेश के लिए ताल जरूर में जानि में यह एक बेरा क्या सवार्थ थैंए इसे जाली बोटो यह पेजिए हैं इसे प्रीगजिए रिए यह पारु को इरिए हैं यह पारुदो है कि जाली बोर्टों है इनके मैंने सिकायद कहां कि कि इन बोर्टों कहां कि बहिजे इतने बदमास है फे तो लोकाट से फाइल लेके आया में तब मालूम बड़ा मेरे पो कि लोग इतने किरे हुए पर लोकाट माल आदेcipा है खिसरी बोस्दी अलब शुए कि पर विसरी इतने कि लोग समीन कि गल बुए समीन है फविजे मेरे One two परहागा तारो पिये ईखेड़ागा है कर लो इचा कर गार कर दिए अपरी कर दिएा एक लिए लुका लगगा है झाल झाल